तो दोस्तो आज हम राजस्तान जीके के 25 इंपोर्टेंट प्रिस्टों के बात करेंगे और इस सभी प्रिस्टन राजस्तान सेटी 12th लेवल एमगरेजुशन लेवल दोनों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेलपूल प्रिस्टन है इसलिए वीडियो में आपन तक जिरू बने चुछली वीडियो को सुरू करते हैं तो आपका बैला स्वाल है कि मारना परताब का जनम किस वर्च में हुआ था मोस्ट इंपोर्ण किसने और ये प्रिस्टन बहुत बार एक्जाम बूचा गया है इसलिए इस प्रिस्टन आपको रट लेना है कि मारना प्रताब को जनम जिससे कि आपकी प्रिशन होती देगी तो अगला प्रिशन देखते हैं अगला स्वाल है कि मार्णा परताप का दर्बारी पंडित कौन था मोस्ट इंपर्ण किसने और ये भी प्रिशन बहुत बार एक जाम पुछा गया है इसलिए प्रिशन को भी आपको रट लेना है कि मार अगला स्वाल है कि माराजा सूर्ज मल का अन्य नाम कौन सा था तो माराजा सूर्ज मल का अन्य नाम था वो था सुजान सिंग ठीक है सुजान सिंग जो था वो माराजा सूर्ज मल का अन्य नाम था अगला स्वाल है कि माराजा सूर्ज मल किस राजी के सा सकते तो माराजा सूर तो मेवारड राजे जो स्थापित किया था वो किया था बपा रावल ने अगला स्वाल है कि पानीपत का पहला युद किस वर्स में लड़ा गया था most important किसने और ये प्रशन बहुत बार एक्जाम पुछा गया है और 99% लोगों को पता होगा कि पानीपत का जो पहला युदुगा था वो कब लड़ा गया था तो आपको बता देता हूँ इसका जो पहला युदुगा था वो हुगा था पंदर सो चपवीस में अगला स्वाल है कि मंदत द्वारा लिखित मंदन द्वारा लिखित रूप मंदन का सम्मद्ध है तो ये किस सम्मद्ध है तो वो आपको बताना है तो ये सम्मद्ध है मूर्तिकला से अगला स्वाल है कि कानर देव कहां का सा सकता तो कानर देव जो था वो सा सकता जालोर का अगला स्वाल है कि कच्वा हां राजवन्स के संस्तापक थे मोह स्टिम्पन किसने और ये भी प्रिशन बहुत बार एक जाम पुछा गया है कि कच्वा राजवन्स के संस्थापक कौन थे तो इसके जो संस्थापक थे वो थे दुल्हेराई अगला स्वाल है कि उस वेक्टेत्व का नाम बताईए जो कि अभी नव भरताचारी के नाम से भी जाना जाता है अभी नव भरताचारी के नाम से भी जाने जाते हैं तो कौन जाने जाते हैं तो यह जाने जाते हैं मालना कुमबा अगला स्वाल है कि बाबर वरान सांगा के बीच खानवा का युद हुआ था निर्मान करवाए था अगला स्वाल है कि उस राजा का नाम बताईए जिसे फारशी य्तियासकार फरिस्टा ने हंदूस्तान का सबसे सकतिसाली सासक कहा और ये भी प्रिशनल परिक्सा में बहुत बार बुचा गया है कि उस राजा का नाम बताइए जिसे फार्सी एतियासकार फरिस्तान ने इंदुस्तान का सबसे 37 सासक का तो सबसे 37 सासक का था वो काता राओ माल देव को अगला स्वाल है कि सारंगपुर का युद राणा कुमभा और खालिस्तान के बीच लड़ा गया था तो किस के बीच लड़ा गया था तो ये लड़ा गया था मुमत खिल जी के बीच ठीक है और ये भी प्रिश्टन बहुत बार एकजाम बुचा गया है कि अवामेल जो हैं वो किस के द्वारा निर्मित हैं तो आपको याद रखना है ये निर्मित हैं कच्वा राजवन से द्वारा अगला स्वाल है कि डावी और जीवनी सामनतों की स्रेणी राजस्तान में कहा परिशली थी तो ये जो स्रेणी है ये परिशली थी जिसलमेर में अगला स्वाल है कि कवी बांदों की उपादी किस चोहान सासक को प्रात थी तो ये जो उपादी थी ये प्राप थी विग्र राज चतुर्त को अगला स्वाल है कि बिकाने राज्य था मुगलों के बीच पर्थम संदी पर हस्ताक्सर करने वाले सासक थे तो पर्थम संदी पर अस्ताक्सर करने वाले जो सा सकते वह थे कल्यानमल अगला स्वाल है कि निम्लिकित में से मारवाड की किस राटोड सा सकने मुगलों की अदिनता सुईकार नहीं की तो वह सा सकते राउचंदर सेंट कि राओ चंदेशेन मारवाड के वर्स आ सकते जिन्होंने मुगलों किया देनता है जो सुईकार नहीं की अगला स्वाल है कि मारणा कुमबा के सासनकाल में चितोड का वास्तुकार कौन था मुष्ट इमपॉर्ण किसने और ये भी प्रिस्टन बहुत बार एक्जाम बुचा गया है कि मारणा कुमबा के सासनकाल में चितोड का वास्तुकार था वो कौन था वो था मंडन अगला स्वाल है कि मारणा सांगा के मरत सरी का दासनसकार किस स्थान पर किया गया था मुष्ट इमपॉर्ण किसने और ये भी प्रिस्टन बहुत बार एक्जाम बुचा गया है कि मारणा सांगा के मरत सरी का जो दासनसकार किया गया था वो किस स्थान पर किया गया था तो ये किया गया था मांडलगड में अगला स्वाल है कि उदेपुर स्थित एक लिंग जी मंदिर का निर्माण किस मारणा के समय में हुआ था तो ये जो मंदिर है इसका निर्माण हुआ था बपा रावल के समय में अगला स्वाल है कि गोरा और बादल ने किसकी रक्सागी थी तो गोरा और बादल ने जो रक्सागी थी वो की थी रानी पदमीनी की अगला स्वाल है कि कि किसके सासनकाल में मुगल और मेवाड के महराना के मद्य चितोड की संदी हुई थी तो ये हुई थी जांगिर के सासनकाल में मुगल और मेवार की मद्य मद्य चितोर की संदी है जो हुई थी तो दोस्तों आपको 25 प्रसंदी थे जिसमें से आपने कितने प्रसंदी है वो हमें जल्ली से जल्ली कमेंट करके जुरू बताए और अगर आपके लिए वीडियो थोड़ा भी हल्प उचावी दो आदो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बैल आइकन को प्रेस कर लिजिए जिसे की वीडियो की निटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी दन्यवाद